अस्सलाम वालेकुम, welcome to the Lahore Garrison School, class tenth, lecture number eight, subject Islamiat elective, page number eighty. बेटा आज का हमारा टॉपिक है फ़र्ज़ शनासी। इसके मायने और मफ़हूम की तरफ आते हैं। फ़र्ज़ शनासी है अपने अपने फ़राइज़ को जानना, पहचानना फ़र्ज़ शनासी कहलाता है। इसका थोड़ा मफ़हूम देखें। ये सोचना कि जिस तरह इंसान दूसरों का मोहताज होता है, इसी तरह दूसरे भी इसके मोहताज होते हैं, हो सकते हैं, यही फ़र्ज़ शनासी है। इस चीज़ को समझना, इस बात को जान लेना, यही फ़र्ज़ शनासी है। अपने फ़राइज़ को पहचानना कि हमारा क्या फ़र्ज़ है, हमारा इस दुनिया में आने का क्या फ़र्ज़ है और हमने कौन कौन से काम करने हैं और दूसरों के लिए हमारे ज़िम्मे कौन से काम हैं और हमारे लिए दूसरों पर क्या हकूक़ व फ़राइज़ हैं। इस चीज़ को समझ लेना यही फ़र्ज़ शनासी है। इसकी वजाहत करते हैं, वजाहत की तरफ आते हैं। इसकी वजाहत के लिए बहुत सारे पॉइंट्स हैं, हेडिंग्स हैं, इनको हम पहले इनको रीड कर लेते हैं कौन कौन से हैं, फिर इनकी वन बाय वन इनकी एक्सप्लेनेशन की तरफ आते हैं। फर्स्ट है इंसान का मनसब, मनसब खिलाफत, बाहमी इश्तराक व ताउन। नेक्स्ट है फ़र्ज़ शनासी, उसकी थोड़ी सी एक्सप्लेनेशन होगी इसमें। नेक्स्ट है फिर फ़राइज़ की किस्में, कि फ़राइज़ कौन कौन से होते हैं। हर इंसान पर तीन किस्म के फ़राइज़ आयद होते हैं। हकूक़ अल्लाह, फ़र्ज़ जो हक हकूक़ फ़राइज़ हैं, हकूक़ अल्लाह, हकूक़ नफ्स, हकूक़ुल इबाद। अब आज जो हमने जिसकी एक्सप्लेनेशन करनी है, वजाहत करनी है, वो दो टॉपिक हैं हमारे पास इन फ़राइज़ में से, हकूक़ अल्लाह और हकूक़ नफ्स। अब वापस इनकी वन बाय वन वजाहत की तरफ आते हैं। सबसे पहला हमारे पास टॉपिक है इंसान का मनसब खिलाफत। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इंसान को बेहतरीन सिफ़ात से नवाजा है और इसे अशरफ़ुल मखलूक़ात बनाकर मनसब खिलाफत पर फ़ाइज़ किया है। फिर इंसान के लिए फ़ितरत की ताकतों को मुसख़्ख़र किया है। इसकी खुराक के लिए ज़मीन से पैदावार फ़राहम की, इसकी नशोनुमा के लिए बारिश, हरारत और रोशनी मुहैया की। इसी तरह कायनात की हर शय को इंसान की खिदमत पर मामूर कर दिया, मतलब इंसान की खिदमत करने के लिए उसको लगा दिया हर शय को। नेक्स्ट है पॉइंट हमारा बाहमी इश्तराक व ताउन। इंसान फ़ितरी तौर पर अपने हम जिनसों से उन्स और लगाव रखता है, मतलब इंसान की फ़ितरत में शामिल है कि उसने अपने जैसे इंसानों के साथ मोहब्बत, प्यार और उल्फत है उसकी आपस में।
मिलजुल कर रहने का आदी है इंसान। इंसान उनके बिना कि इंसान दूसरे इंसान के बिना नहीं रह सकता। अगर सारी बिल्कुल अकेले हों एक ही घर में, पहले तो इकट्ठे रहते हों, फिर उस एक दिन एक इंसान अकेला हो, वो एक दिन तो गुजार लेगा, दूसरा दिन भी गुजार लेगा, लेकिन दूसरे से तीसरे दिन वो उकता जाएगा अपने उस अकेलेपन से, क्योंकि इंसान की फ़ितरत में अकेला रहना शामिल नहीं है। इसलिए इंसान को मदनी मदनी तबाह कहा गया है। इंसान की इनफरादी क़ुव्वतें और सलाहियतें महदूद हैं, लेकिन इसकी ज़रूरियात गैर महदूद हैं। सलाहियतें तो उतनी हैं, एबिलिटीज़ एबिलिटीज़ उसकी उतनी हैं, लेकिन जो इंसान की जो नीड्स हैं, जो उसकी विशेज़ हैं, वो बहुत ज़्यादा हैं, अनकाउंटेबल हैं, गैर गैर महदूद हैं। इसलिए दोनों के इश्तराक और तआवुन के बगैर इन ज़रूरतों की तकमील नहीं हो सकती। यूँ इंसान एक दूसरे का मोहताज है। वो दुनियावी ज़िंदगी बसर करने के लिए दीगर बहुत से अफराद और चीज़ों से फ़ायदा हासिल करता है। इंसान अकेला कभी भी कोई काम नहीं कर सकता, ना कोई फ़ायदा हासिल कर सकता है। इसीलिए एक इंसान के साथ दूसरे इंसानों का होना बहुत ज़रूरी है। नेक्स्ट हमारे पास टॉपिक है फ़र्ज़ शनासी, जिसको हमने आज ज़्यादा एक्सप्लेन करना है, जो हमारा आज का टॉपिक है। फ़र्ज़ शनासी है। अल्लाह ताला ने जिस तरह इंसान को ये हक़ दिया है कि वो दूसरे अफराद की मोहब्बत, मेहनत, हमदर्दी और तआवुन के बगैर तआवुन से फ़ायदा उठाए और खुदा की पैदा की हुई बेशुमार चीज़ों को अपने काम में लाए, इसी तरह इस पर यह भी पाबंदी है, ये भी इस पर फ़र्ज़ है, ये आयद है इस पर कि वो दीगर अफराद की जान, माल, इज़्ज़त का भी ख्याल रखे और माशरे की तरफ से इस पर जो जो फ़राइज़ आयद होते हैं इन्हें बतरीक़ अहसन बजा लाए, मतलब उनको अच्छे तरीके से पूरा करने की कोशिश करे। अगर एक इंसान एक्सपेक्ट करता है कि दूसरे मेरे काम आए, मैं उनसे फ़ायदा लूँ, उनसे कोई काम करवा सकूँ, तो इसलिए इसी तरह उसको ख़ुद भी चाहिए कि दूसरे भी मेरे से एक्सपेक्ट करते हैं, मुझे भी उनके काम आना है, मुझे भी उन्हें फ़ायदा देना है। इससे हमें समझ आती है कि इंसान जैसे ख़ुद दूसरों का मोहताज है, इसी तरह दूसरे भी उसके मोहताज हो सकते हैं। यही फ़र्ज़ का एहसास है जिसे फ़र्ज़ शनासी कहते हैं। जब तक हर फ़र्द अपने अपने फ़राइज़ को पूरा नहीं करता, इस तरह इस वक्त तक माशरा सही तरह से सही तरह से आगे नहीं चल सकता। माशरा सही बुनियादों पर हरगिज़ इस्तवार नहीं हो सकता। नेक्स्ट है बेटा फ़राइज़ की इकसाम है, फ़राइज़ की किस्में। हमने देखा है हर इंसान पर तीन किस्म के फ़राइज़ हैं, हकूक़ अल्लाह, हकूक़ुल नफ्स, हकूक़ुल इबाद।
हमने जिनकी आज दो टॉपिक्स की जो वजाहत करनी है वो हमारे पास है हकूक़ अल्लाह और हकूक़ नफ्स। सबसे पहले हकूक़ अल्लाह की तरफ आते हैं। इनकी एक्सप्लेनेशन और वजाहत में किसी हदीस और आयात का हवाला दिया जाएगा और आपने उनको भी अच्छी तरह से याद करना है और उनको अपने रिटन वर्क में आपने कॉपी कर लेना है ताकि जब आप अपनी बुक में से जो एक्सप्लेनेशन आप करेंगी उसमें ऐड करें ताकि आपकी उसमें ज़्यादा वजाहत में ज़्यादा इजाफ़ा हो सके और आप अच्छे तरीके से मज़ीद एलेबोरेट कर सकें इसे। हकूक़ अल्लाह। अल्लाह ताला हमारा खालिक, मालिक और परवरदिगार है। इसके हकूक़ सब पर मुकदम हैं। इंसान पर यह फ़र्ज़ आयद होता है कि वो सिर्फ़ खुदा ही की हिफाजत करे, इबादत करे। अल्लाह के सिवा कोई इबादत के लायक नहीं है। इंसान का फ़र्ज़ है कि सिर्फ़ एक ही खुदा की इबादत करे, उसके सिवा उसके सिवा किसी को उसका शरीक ना ठहराए। इसकी वजाहत थोड़ी सी एक आयत से करते हैं। सूरत ज़ारियात, आयत नंबर उसकी छप्पन। तर्जमा है, और मैंने जिन्नों और इंसानों को सिर्फ़ अपनी इबादत के लिए पैदा किया है। इससे क्या ज़ाहिर होता है? इस आयत से ये ज़ाहिर होता है, खुदा की इबादत इंसान का सबसे बड़ा बुनियादी फ़र्ज़ है। इस फ़र्ज़ को पूरा करना इंसान पर लाजिम है। ये सिर्फ़ और सिर्फ़ खुदा ही का हक़ है कि बंदे उसी का सिर्फ़ हुक्म माने, उसके सिवा और किसी के आगे मत झुकें, इसी के आगे सर झुकाएँ, उसी की तरफ अपनी दुआओं और हाजतों में रुजू करें। मतलब हमने कुछ भी मांगना है, हमें कोई भी ज़रूरत है तो हमें अल्लाह ताला से मांगना चाहिए, अल्लाह ताला की तरफ ही रुजू करना चाहिए, उसी से कांटेक्ट करना चाहिए, किसी किसी भी मामले में इसी से मदद मांगें, उसी पर भरोसा रखें कि हम जो भी कोई काम कर रहे हैं अल्लाह पर अल्लाह ताला पर भरोसा रखें कि हम अल्लाह ताला से मांगेंगे, अल्लाह हमें कभी भी मायूस नहीं करेगा। इसको राज़िक, कारसाज, मुश्किल कुशा समझें, ज़ाहिर व बातिन में इसी से डरें। अल्लाह ही हकीकी बादशाह है। इंसान के लिए लाजिम है कि इसके हलाल व हराम हदूद की पाबंदी करे, इसकी तरफ से आयद कर्जा फ़राइज़ हकूक़ बजा लाए, जिन बातों के करने का उसने हुक्म दिया है उन्हें बजा लाए और जिन बातों से मना किया है उनसे बाज रहे। इसी की दी हुई कुव्वतों और इसके बख्शे हुए वसाइल को इसके बताए हुए तरीक़ों पर बरोए कार लाए, मतलब उनको पूरा पूरा करने की कोशिश करे। हाकमियत का इख्तियार सिर्फ़ अल्लाह ताला का है, मतलब हुकूमत सिर्फ़ अल्लाह ताला ही कर सकता है पूरी दुनिया पर। इसी की अताअत और बंदगी इंसान पर फ़र्ज़ है। जो शख्स खुदा की इन सिफ़ात में से किसी सिफ़त को किसी भी सिफ़त को किसी दूसरे की तरफ मंसूब करता है तो वो शिर्क जैसे बदतरीन गुनाह का इर्तिकाब करता है, जिसे खुदा हरगिज़ माफ़ नहीं फरमाएगा। जैसे अल्लाह ताला फरमाता है कि मैं दूसरे गुनाह माफ़ कर दूँगा, लेकिन शिर्क जो अल्लाह ताला को सबसे ज़्यादा नापसंद है, अल्लाह ताला शिर्क कभी भी माफ़ नहीं करेगा। नेक्स्ट टॉपिक है हमारे पास हकूक़ नफ्स।
हर इंसान पर यह फ़र्ज़ है कि वो ज़िंदगी को अल्लाह ताला की नेमत समझे और खुदा की बख्शी हुई कुव्वतों को तबाह व बर्बाद ना करे। इस्लाम ना तो ये चाहता है कि इंसान ख्वाहिशात और जज्बात का मुकम्मल ख़ात्मा कर दे और ना इस चीज़ को पसंद करता है कि वो ख्वाहिशात का ग़ुलाम बन जाए, कि मतलब सिर्फ़ अपनी ही ज़रूरियात, अपनी ख्वाहिशात को ही पूरा करते रहे और बाकी दीन से दूर हो जाए। बल्कि इस्लाम तो इस बात का तकाज़ा करता है कि हैवानी जज्बात को शरीयत के ताबे करके एतदाल की ज़िंदगी बसर की जाए, मतलब दुनिया और दीन दोनों की तरफ एतदाल पसंदी से काम लिया जाए। इसलिए शरीयत इस्लाम में ख़ुदकुशी करने वाला कातिल करार दिया जाता है। ये हराम है, उसकी सज़ा जहन्नुम है। इसी तरह इंसान को चाहिए कि वो अपनी इज़्ज़त और वक़ार का ख़याल रखे, दूसरों के सामने दस्त सवाल दराज ना करे, मतलब किसी के आगे हाथ ना फैलाए, क्योंकि इस तरह इंसान की इज़्ज़त नफ्स को नुकसान पहुंचता है और इंसान ख़ुद अपनी ही नज़रों में गिर जाता है। आज का हमारे इस टॉपिक का हासिल कलाम यही है कि शरीयत इस्लामी में नफ्स की जायज़ ख्वाहिशात की तकमील ज़रूरी है और नफ्स के हकूक़ को सही तौर पर अदा करना फ़र्ज़ शनासी कहलाता है। इसी पे एंड पे आपको एक हदीस का हवाला दिया जा रहा है। हदीस इरशाद नबी है, वली नफ्सी का अलई का हक, तर्जमा है तुम पर अपने नफ्स मतलब जान का हक है। आज का बेटा हमारा टॉपिक यहाँ पे कंप्लीट होता है। नेक्स्ट टॉपिक के साथ आपके साथ हाजिर होते हैं। अल्लाह हाफिज़।